नूव दंगों का प्रभाव जहां पडूसी जिलू के रहने वाली लोगों पर पढ़ रहा है वहीं वहीं इंटरनेट की पावंदी तीन दिन और बढ़ा दिये जाने से शेहर के बाजारों में कस्टमर दिखाई नहीं दे रही हैं जिसका से डिजिटल प्यमेंट पर दिखाई दे रहा है दुकानदार भी काफी परिशान दिखाई दे रही है और दिन भर ग्रहकों की राह देखते रहती हैं यह परशानी इतनी आदा है कोई साभी निया अब सरकार ने पांस ताइए तक बंद कर दिया है अब देखो किस्टूमर आता है वो कहता है नेट से दूंगा पैसे न वो होते नहीं है पैसे होते हैं इसके बास तो जफ्रंदर इसके अश्य पर सेंट फ़ला कैजी तो सब कैस क अब जब तो नहीं है जिसके बाद नेट फुलेगा जैसे किनेट की सुविधा बंद होने से मैं कोई फैन और पर्चेज करने आया था तो अब मेरे बास कैश नहीं है सारा फॉन पर पेटियम कर दिया था अब मैं फोन इनको पेमेंट नहीं कर पा रहा हूं तो इससे मेरा अब जैसे मेरा फैन है मैं पर्चेज नहीं कर पा रहा हूं तो नेट बन होने को अगरा वर्ट्सवब एगरा पेटियम लेकरके आते थे पहले दिन में 15 से 20 कस्टमर होते ते इनको पेटियम करना होता था तो क्या आजकल डिजिटल ज्यादा हो गई है लोगबाद कैश ले जो भी कोई PTM के लिया आता उसका PTM होता नहीं है नेट चल नहीं रहा है और दो दिन हो गए है इसको जिलते जिलते और आगे आने वाले तीन दिनों तक भी यही हल रहेगा तो इससे बहुत प्रभाव पड़ रहा है हां जी दुगतनार यहीं कि ज़र यह जो नूर की वज़ कि आटे हैं और समान तो लेते हैं लेगन जब पेमेंट वाली बात आती है तो बोलते हैं भाई समान याइन देंगे इसके विए से घाली आग जाना पर तो उन्हें भी और हमें भी और ऐसका ने दो थीन दिन जाना नक्शान हैं कि बदाओ बदाया बर्पाई करना भी आपको बता दे कि नू दंगों का प्रभाव जहां पडोसी जिलों के रहने वाले लोगों पर पड़ा है वहीं इंटरनेट के पवंदी तीन दिन और बढ़ा दिये जाने से शहर के बाजारों में भी इसका असर दिखाई दे रहा है जिसके वज़र से दुकानदार काफी परिशान दिखाई दे रही है नेट बंध होने का असर सबसे बड़ा डीजिटल पेमेंट पर पड़ा है और ग्रहकों की राह देखते दुकानदार काफी परिशान है अब देखना होगा कि दुकानदारों को इस परिशानी से कब तक राहत मिलती है। पंजर्ब किसरी टीवी के लिए फरीदाबाद से सुधीर शर्मा की रिपॉर्ट